वो वायरल हो गया तो उनका नाम था डब्बू तो हमने यह यह लिखा डब्बू अंकल गोविंदा अब अगर यह जो मैंने आपको बात बताई है समझ में आ गई हो तो आपको एक चीज समझ में आई होगी यह जो अगर लिखा नगा यह है प्रॉपर नावन और यह जो गोविंदा लिखा यह प्रॉपर नहीं लेकिन दोनों सेम तो है नि यह दोनों तो अलग-अलग परसन है तो हमने इस यहां पर लिंकिंग वर्विव्व करने का मतलब यह कि जो हम इस वर्व के बाद में लिख रहे हैं वह और वर्व का सब्जेक्ट थे में जो भी लेकिन अब यहां पर यह कहना चाहते हैं कि सेम नहीं है लेकिन डब्बू अंकल गोविंदा के जैसे ही अगर डांस की बात की जातों पाकी तो डिफरेंसेंस हैं सेकल सूरत अलग है रहना खाना पीना अलग है ठीक है लेकिन डांस स्टेप्स में देखा जाए तो प्रॉपर नावन है वैसे तो यह दोनों जो है वो प्रॉपर नावन है लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहां पर गोविंदा को हमने एक टाइप माल लिया डबू अंकल के वल प्रॉपर है ठीक है गोविंदा आप बन गया कोई भी परसंग जो गोविंदा के जैसे डांस कर ले उसकों गोविंदा कह देंगे तो गोविंदा हमारे लिए नेम औफ इंडिविज्व ना रहके नेम ऑफ क्लास बन गया थी कि अच्छे डांसर के क्लास तो यह जो नाम है यह है प्रॉपर और यह बन गया common गोविन्दा वैसे proper name है लेकिन हमने अब उसको एक category मान लिया तो हमारे लिए अब यह common है common nouns मान के use करते हैं category मान के use करते हैं ठीक है उनके साथ मैं article लिखा करें common noun countable होते हैं singular number में बिना article के नहीं लिख सकते हैं तो यहाँ पे लिखो डबू अंकल इस अगोविंदा अब उंकल तो गोविंदा है गोविंदा है का मतलब गोविंदा के जैसे dance में एक और example देखे अगे अगे लिखा माइप प्रेंडेश्टेट मेरा दोस्त आइंस्टेट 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 तो बहुत पहले मर गया तो आइंस्टेट तो नहीं हो सकता क्योंकि लेकिन हां कोई ऐसा पर्सन जो की बहुत तेज दिमाग हो बहुत इंटेलिजन्ट हो इसका बहुत अच्छा हो ठीक है उसको हम यह कह सकते हैं कि कि आइंस्टाइं तो आइंस्टेट कर आइंस्टेट को हम गया कि जो बहुत इंटेलिजन्ट हो इसको कह दें उसको कह दें कि कि तो आइंस्टेट इस और एंस्टेट को थे अशा video कि अब यहां भी आप देखोगे तो वैसा ही है कि काली दास जो है काली दास जो है यह प्रपर नावन है कि काली दास जो है इंडिया के लिखा अच्छे ड्रामा लिके ठीक है तो उसी तरीके से संस्क्रत लैंग्योज में इंडिया में काली दास जीन को क्या के अब यहां पर नावन ने प्रोन लिख तो यह प्रॉपर है तो जब यह नाउन common हो गया तो हमें पता है common nouns countable होते हैं singular number के बगए आने सकते हैं तो हमने बिना डिटर्मिनर के गलत है अब हम इसे सही करना है कैसा सही करने तो एक तरीका तो हमने उपर ही देखा कि जब हम किसी proper noun को common noun के तरीके से माण से यूज़ करते हैं तो उसके जात में लेकिन यहां पर situation ऊपर वाली सिच्टılar से डिफरेंट हैं यहां कि क्या अगर हम उसको डिफाइन कर रहे हैं और नाओन को कवाइन से लिखेंगे लेकिन अगर हम उसके बाद में कोई प्रेपोजिशनल फ्रेज लिखकर उसको डिफाइन कर देखा अब इसका मतलब यह कि उसके अंदर के सैतान ने उसके सेंस को कंट्रोल कर लिए कि कोई परसन है बड़ी बेतुपी बाते करता बीना सेंस के काम करता है ठीक है तो हम कह रहें कि ऐसा क्यों कर रहा है तो किसी दिन अब देखो सारे लोग ध्यान देना कि जैस्से गोड है कि कुइन है यह सारे वर्ड कामन होते हैं होते हैं लेकिन यहां पर नहीं नहीं का मतलब को सैतान नहीं है इविल इस पूराइत प्रेपाइब यहां पे जो हमने डेमन वर्ड उस किया नहीं है तो एक कॉमन वर्ड लेकिन एक्शली हम इसको यूज कर रहे हैं किसी एब्स्ट्रक्ट थिंग को रेफर करने के लिए इस प्रिट को रेफर करने के लिए तो यह एक कॉमन नाउन अब यहां पर लेंग्वेस का एक यूज आपको सीखना है अगर हम कभी किसी कॉ इसको उसको रिलेटेड एब्स्ट्रक्ट थिंग्स को फिलिंग हो सकती है को इमोशन हो सकता है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए तो उसके साथ दार के लिए जाता है तो यहां पर डेमन का मतलब सैतानियत इस प्रेट बुराई तो आम लिए कि देमन इन हीम है इस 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 तोड़े से आसान है जिनसे आप जल्दी कॉंटेक्स समझ पाएंगे जो मैं समझाने के कोशिस कर रहा हूं हालांकि वह कुछ साल पहले रिटायर हो गया लेकिन उसके अंदर का क्रिकेटर अभी भी जिंदा है उसके अंदर की जो मां थी उसने उस लेडी को मजबूर किया बच्चे को खाना खिलने के लिए जो रो रहा था अब क्रिकेटर का मतलब है आर्ट कला क्रिकेटर खिलना क्रिकेटर यहां पर यहां ने लिखा अगले मैं लिखा अब उन्हार मेड़ लेडी टी टूफीड फीड देृइंग चैड़्ड तिए जो अब मदर लिखा ना इस मदर का मतलब है फिलिंग स्था पर आपने जियान हें अगर हम कभी किसी common noun को use करें उससे related abstract things को represent करने के लिए मलब common noun अगर किसी abstract noun को represent कर रहा है sentence में तो फिर dart कर लिए तो इसके अंदर का जो अबसर है जैसे कोई person है अब वो ऑफिसर है तो ऑफिस में रहता है बस बनके रहता है उसके जो सबॉडिनेट्स हैं उसके एंडर में जो काम करने वाले लोग अपना उन पर हुकम चलाता है ठीक है वो लोग उसका कहा भी मानते हैं क्योंकि उनका बॉस है लेकिन अब घर पर आ जाएगा और उसके अंदर का ओफिसर वहां भी बना रहे है वह अकड़ ऑफिसर वाली घर भी बच्चों से भी कहें बच्चों के लिए ऑफिसर थोड़ी होती है बॉसी फीलिंग होती है वह कुल मिला के आसान बात है मुझे लगता है सबको समझ में आगए होगी आगे अंसर होता ही है और यह जो प्रेपोजिशन है ने पार्ट को रिलेट करती है तो हम यहाँ पर कह रहे हैं कि कोई कुछ थे और उसमें से कुछ का मतलब कुछ से लिए नहीं है सब्जेक्ट यहाँ पर है हमारा सम जो की पार्ट को as a subject as an object refer करें sentence में तो जो total number या amount क्या है उसके बारे में हमें पता होगा या नहीं होगा आप grammar को किनारे कर दीजिए भूल जाए कि हम English पढ़ रहे हैं ठीक है बस common sense का use करके इस question का answer करो कि हम किसी एक certain number या किसी एक certain amount के part को as a subject या as an object refer करें किसी sentence में तो जो total है या नहीं पता होगा कि total क्या है कितना है होगा या नहीं common sense, yeah evet common sense Smooth, जरूर पता होगा क्यूकि अगर हमें यह पता ही ना हो की total क्या है ठीक है डूज कैंना का है तो हम कैसे उसके पार्ट को sentence में subject object के तरीके सरे रफर अगर दtechn 나오के्र नेफित का तो जब भी हम किसी पार्ट को में सब्यालिट 이제 आपशिक है आपजेक्ट रफ़र करते तो पार्ट किस टोटल का हिस्था जाने ह Negro कमे की बात है तो अगर हमें वो टोटल पता होता है कि किस टोटल का यह हिस्ता है तो फिर उसके दाद आर्टिकल लिख दो तो यहां पर लिख दो कि कम आप दी कुर्शन वर टेकन फ्रम दिस बुक कि कि अगर हम कभी भी सम आफ सब्सेवाल नमा सब लिख आफ है ईल उनं अ आफ व एक यह उं स्थ मोस्त अ लिख या वन फ आई ब्सक्राइ trader Window नाइदर आफ आप 10 परसेंट आफ 5 परसेंट आफ अगर हम इस तरीके के कोई भी एक्सप्रेशन लिखें तो हमें ध्यान देना है कि जिस इसके बाद जो भी आप नाउन लिखोगे ना वह नाउन टोटल को रेफर कर रहा होगा और उसकी डेफिनिट होगी तो उसके साथ में में लिखना यहां पर नहीं लिखा में लिखती प्लायज भी एक और मुर्ण घेटो नुट्वर ओफ दिन नुट्वर ओफ अप्लिकेंट्स एप एक उनट चाहता था एक लाइन में आजाए कोई नहीं नहीं तोटा सेंटेस लिखता हूं वन तू थ्री the number of the trees has decreased in cities yeah in cities in Delhi so नहीं लिखा था हूं नहीं काना हूं the number of the trees has decreased in the cities यहां पर लिख दिया इमांट आफ मनी यहां पर ठीक है यहां से टालो तो सीधे लिखो दिएमांट आफ मनी इन इस बैंक में जो मनी का मांट है उसके बारे में उसको आइडिया देखने तो दिएमांट आफ और दिएमांबर आफ इनके बार लिखे के ना उसके साथ में आपको आर्टिकल नहीं उसकर नहीं ज्यान लिखना अगला क्यों आप देखे जैसे हमने ओल रफ लिखा तो इस चीज का ओल आफ यह में बताना पड़ेगा तो जैसे ओल आफ तो हमने लिख दिया ऑट अल वट किसका आल आफ तो जिसका भी वह ओल आफ होगा वो कोई देफिनिटी होगी तो उसके साथ लिखो द आप दिखे इसको हमने आप से पहले लिख रखा आजा सब्जेक्ट अच्छा यहां पर जो आल हमने लिखा यह प्रणाउन नहीं है यह है डिटर्मिनर तो आपको ध्याने देना है कि आगर हम यूज़ा देटर्मिनर करें तो जो नाउन के साथ हम दाइटिकल यूज़ करते हैं वह पहले हम बात को ऐसे भी दियान रख सकते हैं नहीं तो फिर भी मैं आपको एक मौका देता हूं चीजों को समझने का देखिए मानलो मैंने लिखा कि टीज कि आल कि बुक्स कि आप टीज कि बुक्स कि अब यह जो दो हमने यहां पर नाउन फ्रेज़ से लिझे हैं इन तो यहां पर हम देखे तो जो हमने लिखा है दीज आल बुक्स बहुत्स यहां पर आ प्रए gefश को यहां पर दीज कर रहा है क्या लगता आपको ऑंसलोगिकल का है सब्सक्राइब करें थो बैटर है या अल्ल बुक्स को धिस्टर करें थो बैटर है कॉमन सेंस रूल कर धियान नहीं ले जाना है करके हमें यह बात बताने है क्या सभी तरीका है बताओ बेल बुक्स को दीज डिस्क्राइब करें है यह लॉजिकल लग रहा है चेहरät यह दीज बुक्स को अजखना है यह लाजिकल लेखना है सान मुषिब ल॑ं अगर हम all books लिख देंगे तो जब हम all लिखेंगे तो इसका मतलब कोई certain specific number of books हैं उनकी बात कर रहे हैं तो वो books हमाले definite होई जाएंगे फिर इस लिखकर हमें पताने की जरूरत है नहीं जब all books हम कहेंगे तो हमें यह भी पता चल जागा कौन से वाली books तो अगर these all को describe कर रहे हैं तो it doesn't seem logical क्योंकि जब हमने all books कहीं दिया है तो कौन सी all books हैं वो कहां पर रखें कहां नहीं रखें हैं मैं पहले ही पता होगा तो फिर उसके बाद में लिखने जरूरत नहीं है लेकिन मान लो हमने का these books these books से हमें यह पता चला कौन से वाली books इधर वाली या उधर वाली ठीक है अब वो इधर वाली books हैं वो सब की सब या उसमें से कुछ ही है अगर हमें बताना है तो उसके लिए फिर हम अलग से लिख देंगे तो अगर these books को all describe करें तो यह तो logical है लेकिन अगर all books को these describe करें तो यह logical है तो फिर उसकी जरूरत नहीं रहेग है तो वो जो article या कोई भी determiner होता है वो इनके बाद लिखा करो लेकिन अगर वहीं पर हमें होल है इनके साल लिखना तो पहले लिखा करो अगर वह तो यह थोटी सी बात हमें द्यान रखनी है कि अगर हम all बोथ आप इन डिटर्मिनर के साथ करें तो जो हम नाउन के साथ कोई और यूज कर रहे हैं तो वह इनके बाद लिखा जाएगा लेकिन अगर वहीं सेम या होल का यूज करें किसी नाउन के साथ में और उस पेहले बताना चाहिए ने जो से यहां at इसको या इसको लिखन पर रखेंच करने कि लिए लिखा जाता है और हमने पहले बीपड़र की एडवर में भी पड़ी थी एजेक्टिव में फडिया रहा है वह अपनी फ्रेज्बिस रीज करने के लिए बाद में Records में उसकी पहले ही होती है लिखेंगे बोथ इस पारेंट सब्सक्राइब वो अपने पूरे जीवन मतलब आस्तिक रहा होल इस लाइफ ठीक है तो हमने क्या पड़ा होल और सेम से पहले लिखना है डिटर्मिनर्स को ते लिखो होल लाइफ अगल्य मैं वहांगे आदम हुमने का है यही आद्म में कर वहांपर वकर रहा है और यहाल को अब देखें यहां पर समझना यह सेंटेंस आपको बस यह बताना है कि यह जो यहां पर उसका कारण की ड्रेस यह से यहां पर यहां पर उसका कारण की ड्रेस यह का मेंन वरड़ा है इसको हम रेच कर रहें हो थनके वाट लिए तो ध्यान दो तो अपने आप समझने का है अच्पप यहां पर शुद आप अपर नहीं पर रूरु रहे इस तो आप मोन करो कि बड़े कॉमन सेंस की है कि हम किसी भी नावन के साथ में अगर कोई पता ही नहीं हमारे topic ऑफ दैोग क्यों करेंगे इनावन पैसा इस करते हैं जिस से में बता पाएं कि हम जिस नाउन की बात कर रहें वह कैसा है उसका टाइट के लिए नहीं करना है वह हमारा टॉपिक ही नहीं है तो हम उसके साथ डेकर लिखांग है तो इनके काइंड आफ टाइप ऑफ स्वाट आप के बाद में डेकर मत लिखा करो मैं आप इ I can to use no article with such nouns as follow kind of, type of,and, sort of a say noun जो काइंड आफ टाइप और शॉट आफ को फॉलो करते हैं उनके साथ में आर्टिकल का यूज ना ठीक है अगले पैज़ी है कि यह जो हमने सेंटेंस लिखा बच्चे क्या है इसमें दर एफ्री सब्जेक्ट है डेक्लेर वःव है ऑफ्री ने डेक्लेर किया किसे मोनको मोन औप्जेक्ट है क्या डेक्लेर क्यां दौव निएन उनने करना प्ड़़ता अब उसके साथ वं धालिक नहीं देंगे लिए ईसके साथ सेतुम आडिकल लिख सकते हैं क्योभी सिंगुलर नॉममर में बिना डिटेमीनर के आते नहीं है लेकिन जो विनर है नहीं कोई और परसंग नहीं है यह विनर जो है मुहन ही है कोई और नहीं है तो यह वया जा कॉम्प्लिमेंट है इसको करने की जरूवत नहीं जब आप उसको मुहन के साल लित प्लाइट से चलंग होते हैं इनका हमें स्प्एशल द्यान रखना है अब्जेक्ट कॉम्प्लिमेंट के साथ में आर्टिकल ना लिखें और यह जो दी डारेक्टर है और दी चेर्मेन है यह अब्जेक्ट कॉम्प्लिमेंट है क्योंकि चेर्मेन कोई और नहीं है तो हम ऐसे कह सकते हैं कि जो सरल है वही डारेक्टर है और जो सरल है वही चेर्मेन है तो अब्जेक्ट कॉम्प्लिमेंट है कोई अधर पर्सन तो है नहीं अब देखो ध्यान देना कि किसी पर्सन को कोई डैजीगनेशन कोई पोस्ट पर पॉइंट कर दिया गया अनॉमीनेट कर दिया गया लाक्ट तो वहाँ पर ध्याने रखना है कि कुछ पोस्ट जो होती है यह कुछ डेजिगनेशन्स ऐसे होते हैं जो इंडिक होते हैं वह एक और डियरेक्टर के अगर हम बात करें तो वो सकता है एक से ज़्यादा भी हो सकता है पार कि अगर हम कभी पोस्स को अब्ट बना के लिखें तो उनके साथ कभी लिखना नहीं भूण बनाके लिखें जो उनिक है जो किसी एसे स्कूल में और तो अगर ऐसी कोई पोस्ट है तो उसके आप कोई आर्टिकल नहीं लिखना है तो इसको तो सीधे ऐसे लिखा रहे हैं तो अब मानलो कोई ऐसी पोस्ट है जो one of many होती है जैसे थाने में इंस्पक्टर कई हो सकते हैं में मैंनेजर्स क्यों होसकते हैं टीम में केप्त poured अएक ही होता है है। Scientist तो यह ध्यान रखने कि अगर कोई ऐसी पोस्त है जो इन्सिटूशन में तो उसके साथ तो कोई आर्टिकल नहीं लिखना है लेकिन अगर कोई ऐसा डेजिगनेशन यह पोस्त है जो one of many होती है कई हो में से कोई भी हो सकता है मतलब उस टाइप के बहुत सी पोस्त होती है और तो हम एन आर्टिकल का यूज करते हैं तो यहां पर डारेक्टर के साथ चाहो तो आप कुछ मतलिखो और चाहो तो यह लिख सकते हो यह डिपेंड करता है सिच्वेशन पर अब हमें तो पता नहीं कि कैसी कंपनी है उसमें एक ही डारेक्टर है ठीक है एक से जादा है तो यह यह लिए दो दे हैव पॉंटेट सरल अडारेक्टर कि उन्होंने कंपनी में एक डारेक्टर बना दिया उसे एक डारेक्टर बना देने का मतलब यह वह यह बहुत समझ में आ गए जो मैंने आपको समझा ही है कि औप्जेट कॉंप्लिमेंट के साथ में आर्टिकल नहीं लि इसकूल में प्रिंसिपल टीम में कैप्टन कंपनी में चेयरमेन तो और कोई आटिकल नहीं लिखना उसके साथ में कई पोस्ट होती है उस डेजिक्टी की तो फिर उसके साथ में आप सकते हो या है ले लीखना है ओ कि इंये ति है कि एसे मीन्स ओप ट्रांप्रटेशन मंत्ड़ेशन जनके साथ उडिव है यह इसमें हमने दो means of transportation लिखें एक हम लिखा है अब बसके साथ हमने प्रेपोजिशन के साथ अब निक्राइब लेकिन अगर हम किसी means of transportation के साथ में कोई दूसरी प्रेपोजिशन लिखे हैं भाई को छोड़ कर तो फिर वहाँ पर प्रेपोजिशन लिखा करो उसके साथ आर्टिकल लिखा करो कुछ भी लिखो तो समझे हैं तो सही हो जाता है अगर हम वाई कार कर दिया तोभी और लिख दिया तो अब अब यह हमें समझना है कि difference कि अगर हम बाई कार लिखें यह ना लिखें तो देखो बाई प्रेपोजिशन का यूज़ हम करते हैं जनरल मीनस और ट्रांस्पोटेशन के लिए जनरल लेकिन अगर मालो कभी कोई means of transportation specific हो या हमें उसको specify करना हो तो हम उसके साथ बाई नहीं लिखते हैं जैसे हमने लिखते हैं लेकिन अगर हम किसी पर्टिकुलर ऑटो या कोई specific ऑटो की बात करें तो फिर हमें बाई नहीं लिखना फिर preparation दूसरी लिखनी है कौनसी दूसरी लिखनी है आज उसको भी समझ प्रेश्व के दख्यों हूं में लेते हैं कि दख्यों है त्सपैसिफिक मेंस ओफ ट्रांस्पॉटेशन थे जन्रल की बात करनी तो तौह दाई लिखी देंगे लेकिन मान लोग हमें specific की बात करनी है स्प्रेपोजिशन या लिखते हैं इन या लिखते हैं और यह बात द्यान रखने हैं ऐसे मेंस ओफ ट्रांस्पोटेशन जिनमें हमारे फ्री मुव्मेंट पॉस्टिबल नहीं होते हैं जिनमें हम एक तरीके से कैप्चुर हो जाते हैं ठीक हम फ्रीली मूव नहीं कर सकते हैं उनके साथ हम लिखते हैं इन जैसे इन कार कि इन कैब कि टैक्शी कि और टो कि अम्बुलेंस कि है हेलिकॉप्टर इसे अब बोट में हम कवर नहीं होते हैं जैसे आपने देखा को बूट में कवर तो नहीं होते लिकें फ्रीली उस पर वॉक नहीं कर सकते बैलेंस बनाने के लिए बैठना ही पड़ता है तो हम बोट के साथ इन प्रांस्पोटेशन के साथ में जिनमें हमारा फ्री मूवमेंट हो सकता है जिनमें हम फ्रीली मूव कर सकते हैं और हम उनमें कैप्चुर नहीं होते हैं जैसे कि अब अब बस प्लेन ट्रेन टेप बाइक बाइसिकल अब बाइक इसे के साथ भी लिख सकते हैं जान देना बाइएंबुलेंस बाइट्रेन बाइब कैप बाइब आटो बाइबस लेकिन अगर मेंस ट्रांस्पोटेशन स्पेस्पिक हो अभी मैं एक्जम्पल से कुछ आपको समझावी दूँगा तो हमें वहाँ पर इन्या ओन लिखने पड़ेंगे अगर इस प्रेपोजिशन लिखेंगे तो सेव जाता लेकिन बाइब स्केल है नहीं दोने बाइब के साथ गलत बाइब वाला हो गया इसके बाद अच्छे तो सब्सक्राइब किसी बीजनल ट्रेंग की बात करेंगे तो हम लिखेंगे और यहां पर हमने लिखा अब अगर हमने आप बस लिखा तो हमें आर्टिकल लिखना चाहिए ऑन अबस ऐसे यह ना क्योंकि अगर हम किसी भी मीन्स ऑफ ट्रांस्पोटेशन के साथ में बाई प्रे तो हमें नहीं लिखना चाहिए कायदे से लिखना यहां पर बस कोई मींस ऑफ ट्रांस्पोटेशन नहीं है तो यह थोड़ा था ना कॉमन सेंस भी अपने कई वार यूश करने की जडरूत पड़ती है मीन्स ऑफ ट्रांस्पोटेशन का मतलब होता है यातायात का साधन कही आने जाने के लिए हम जिस मीन्स का यूश करते हैं वो मीन्स ऑफ ट्रांस्पोटेशन है अब जैसे यहां पर गो है वहां पर ट्रेवल है वहां पर रिटर्न है तो इन वर्ब से हमें पता चल जाता है कि कोई पर्सन मीन्स ऑफ ट्रांस्पोटेशन इसको यूश कर रहा है यहां पर लिखा ही उसको टककर मारी गई तो यहां पर बस means of transportation नहीं है बस पैसी बनाता है तो यह बस ना यह पैसी वाला डूर है इसलिए हमने इसकाद बाई लिखा और यह बाई जो हमने प्रेपोजिशन यहां पर लिखी यह बाई प्रेपोजिशन जो है ठीक है यह क्या न पर क्या लिखा दाइट का मतलब कोई स्पेसिफिक कब कोई पर्टकुलर कब होगी उसमें पांच प्रेसेंजर्स ट्रैवल कर रहे थे इन तो हमें यह बात ध्यान रखनी है कि अगर हम जनरल मीन्स और प्रांपोटेशन की बात करें तब तो हम बाई लिखेंगे किसी के एक एक एक्जम्पल मैने लिखा हा थिफ्ट है वी चननाट रीच अच अपर जिए वाह पॉट पुट अबताओ अगर यह गलत होते हैं से हम कैसे सही करें सब भी लोग बता है we cannot reach that temple by foot कि हम उस मंदिर तक पैदल नहीं पहुंसेके है अब देखो अगर कोई person है जो पैदल कम्यूट करता है पैदल आता जाता है तो उसके लिए वस एक ही फ्रेज होती है on foot और कोई दूसरा तरीका नहीं होत always use on foot if someone walks अगर कोई person walk करता है कोई means का use नहीं करता है तो हम एसा on foot उस करना है गलत expressions क्या के दे रखते होते हैं देखो आपको बता देता हूं मालो जैसे लिख दिया जाए on feet या लिख दिया जाए on walk या लिख दिया जाए by walk या लिख दिया जाए by foot या लिख दिया जाए by feet या एट्सेटरा कुछ भी लिख दिया जाए तो ध्यान रखने हैं सारे गलता है पैदल कम्यूट करने के लिए केवल और केवल और केवल और अब गोचोन पूर्पाइद अगर पर्षिंट करता है तो उसके लिए हमेशा हमें ऑन फूट का ही उस करना यह द्धान की आप देखो गरों तो पॉडलीक प्लेसर एंट पॉडलीक प्लेसर ड़ोज उनिवरस्टी और चिसे से एक्टिविटी से रेलेटेड होते हैं एक प्लेस को उस परपस के लिए जिस परपस के लिए होते हैं विज्ट के जा तो इनके साथ कोई आर्टिकल माहँ लिखा करो तो यह जो सेंटेंस है कोट ने चोर को जेल भेज दिया तो जेल इसी लिए होती है चोरों को क्रिमिनल्स को भेजने के लिए ही होती है तो हमने दवा लेने गया इलाज करने गया मालो मैं डॉक्टर तो मैं डॉक्टर उटो मैं रहा हूं इलाज करने किसी कह तो ठीक है मैं भीमार हूं पेशेंट हूं मैं होस्पिटल कर दवा कर आएं लेने के लिए तो भी स्थीक है तो यहां देखा हुआ है और यहां नहीं की ने जा जाता है तो लिखो, I went to the hospital to meet my friend, और देखो, question number three, he went, thank you everybody, bye-bye.